HDFC रूपे प्लेटिनम डेबिट कार्ड, इस डेबिट कार्ड के क्या बेनिफिट है, क्या फीचर है, क्या चार्जे से और इस डेबिट कार्ड को कैसे ले सकते हैं, complete information आज की इस वीडियो मिलने वली है, वीडियो बापेंट तक जरूर देखें ताकि आपको HDFC रूपे प्ले इस डेबिट कार्ड को यूज करके आप Amazon Space से कोई भी आप रिचार्ज करते हैं, या फिर आप कोई भी बिल पेमेंट करते हैं, तो आपको इस 10-20% तक का डिसकाउंट इस डेबिट कार्ड पर आपको मिल जाएगा, बट आपका जो ओडर होगा, वो कम से कम 129 रुपीज का ह होना चाहिए, तब ही आपको 20% तक का डिसकाउंट मिलेगा, और मेक जीवाम जो डिसकाउंट होगा, वो पर मन्त आप 100 रुपीज तक का डिसकाउंट इस डेबिट कार्ड के थुरू आप ले सकते हैं, इसके अलवा इस डेबिट कार्ड को यूज करके आप सुईगी से भी कोई भी ओडर करते हैं, तो भी आपको 20% तक का इस्टेंट डिसकाउंट मिलेगा, लेकिन आपका जो ओडर वेल्यू होगा, वो कम से कम 129 रुपीज की होनी चाहिए, लेकिन यहापे जो आपको डिसकाउंट मिलेगा, क्लेंग्डर मन्त के अंदर 100 रुपीज तक का मिलेग अगर आपको पूरे निटेल में चाहिए, तो इसका लिंक आपको डिसक्रिफ्चन मिल जाएगा, जासे आप रीड कर सकते हैं, और इस डेविट कार्ड के डेली केस विडरोल लिमिट की यहाँ पर बात करें, तो इस डेविट कार्ड से आप डेली 25,000 रुपे तक का एटीम से विडरोल कर सकते हैं, एटीम मसीन चाहिए, एस डेविट कार्ड को यूज करके आप 2,75,000 रुपे तक का डेली आप यूज कर सकते हैं, तो यानि कि जो डेली की लिमिट है, वो भी कापी अची इस डेविट कार्ड पे मिल जाती है, इसके अलावा भी इस डेविट इस डेविट कार्ड को यूज करके आप 5,000 या पिर उससे ज्यादा का आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं, इनके जो मर्चेंट पार्टनर स्टोर है, वहाँ पे आप ट्रांजेक्शन करते हैं, जैसे फरनिचर का हो गया, एपरल का हो गया, या फिर मोबाइल का हो गया तो ऐसे ट्रांजेक्शन पे आपको EMI की फैसिलिटी भी मिलती है, और आपके डेविट कार्ड पे EMI की फैसिलिटी है या फिर नहीं है, इसके लिए आपको इस्क्रेन पे नमबर दिख जाएगा, इस नमबर पे आपको जो बेंक में रजिस्टर मोबाइल नमबर है, उसके थुरू आपको मेसेज करना है, ताकि आपको ये पता लग सके कि आपके जो डेविट कार्ड है उस पे EMI की फैसिलिटी है या फिर नहीं है, अगर है तो कितने रुपे तक का आप EMI के अंदर सामान को पर्चेस कर सकते हैं, और इस डेविट कार्ड पे फ्यूल सर्चार्ज वेवर भी मिलता है, बट जासे भी आप फ्यूल लेते हैं, वहाँ पे HDFC बेंग की swap machine होनी चाहिए, तब भी आपको फ्यूल सर्चार्ज इस डेविट कार्ड पे वेवरों मिलेगा, इसके अलावा इस डेविट कार्ड पे इंसुरेंस का बेनिफिटी भी मिलता है, जिसमें परस्नल एक्सिडेंटल का इंसुरेंस से वो 2 लाग रुपे का मिलता है, ये परस्नल एक्सिडेंटल इंसुरेंस और पर्मानेंट डिसेबिलिटी होने पे भी इस इंसुरेंस को प्लेम कर सकते हैं, और ये जो इंसुरेंस का बेनिफिट इस डेविट कार्ड पे मिलता है, और इस debit card पे airport lounge access की facility भी मिलती है, इस debit card पे आपको पर क्लेंग टू क्वाटर के अंदर आपको एक domestic airport का lounge access मिलेगा, इसके अलावा एक complimentary आपको railway का lounge भी access मिलेगा, यानि कि हर quarter में आप एक railway का lounge और एक domestic airport का lounge को access इस debit card के थुरू कर सकते हैं, इसके अलावा international lounge भी मिलता है, एक साल के अंदर आप दो lounge का benefit आप international भी इस debit card से ले सकते हैं, साथ में इस debit card पे आपको concierge service की facility भी मिलती है, अगर आपको कोई भी travel booking करना हो, hotel booking करना हो, या फिर आपको movie ticket बुक करना हो, flower delivery करना हो, तो ये तमाम तरीके के services आपको concierge service की debit card पे मिल जाती है, तो आप गर बेटे, आप इन service का benefit ले सकते हैं, साथ में ये जो debit card मिलता है, ये contactless feature के साथ मिलता है, आप किसी भी return outlet पे 5000 रुबे तक का transaction इस debit card के तरू आप बड़ी असनी से कर सकते हैं, और इस debit card को manage करने के लिए, आप HDFC bank की net banking के तरू मेनेज कर सकते हैं, या फिर mobile banking के तरू भी manage कर सकते हैं, या फिर HDFC bank की my card A पे उस असलत ये जो facilities हैं, ये आप HDFC की net banking और mobile banking या फिर my app के तरू कर सकते हैं, इस debit card के eligibility के बारे में बात करें तो इस debit card को लेने के लिए Indian residence भी ले सकता है, साथ में NREB इस debit card को ले सकता है, इस debit card को लेने के लिए आपके पास HDFC bank में या तो salary account होना चाहिए, या फिर saving account होना चा आपके पास कोई भी एक normal account है, तो आप इस debit card को बड़ी असने से ले सकते हैं, इस debit card के charges की बात करें तो इस debit card का annually charges होगा, वो 200 plus 18% का GST आपको देना होगा, यानि कि 236 रुपीज का आपको हर साल इस debit card का charges देना होगा, वही इस debit card के replacement या पिर issue आप करवाते हैं, आपका debit card काई भी भूम हो जाता है, या फिर चोरी हो जाता है, और आपको अगर नए debit card issue करवाना होता है, तो यहापे भी आपको 200 plus 18% का GST आपको देना होगा, और इस debit card से आप railway की ticket book करते हैं, जहां आप railway station पे जाके counter से ticket book करने पर आपको 30 रुपीज का extra charges यापे लगने वाला है, साथ में आपको 1.8% का transaction charge भी इस debit card पे लगेगा, अगर आप online IRCTC की website के थुरू करते हैं, तो वहाँ पे आपको 1.8% का transaction charge यापे पे करना होगा, इसके अलवे इस debit card को आप internationally यूज करते हैं, तो वहाँ पे आप जो भी withdrawal करेंगे, पर transaction पे आपको 125 रुपीज plus 18% का GST का charges साथ में आपको 3.5% तक का Porex currency charges भी पे करना होगा, दोस्तो इस debit card के बारे में अगर मेरा opinion बताओं, तो अगर आप HDFC bank में एक आप normal saving account open कराते हैं, या पिर normal salary account होता है, या पिर normal current account open कराते हैं, तो इस case में आप इस debit card को ले सकते हैं, वैसे ज्यादा benefit तो इस debit card पे नहीं म debit card या पिर platinum debit card आप लेते हैं, तो वैसे debit card का 500 रुपे से लेके 1000 रुपे तक का charges या पे लग जाता है, बट उनका भी इतना कोई benefits या पे नहीं मिलता है, तो अगर आपके पास एक normal account है, तो आप इस debit card को consider कर सकते हैं, कापी अच्छा debit card है, तो बस यही था HDFC bank रुपे platinum debit card क इसको भी प्रेस करें, ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोच की notification आपको मिलती रहे सब सब फिलने,